प्रदेश में महिलाओं के साथ हो रही आपराधिक घटनाएँ थमने का नाम ही नहीं ले रही। वहीं हाल ही में हुए लॉ की छात्रा के साथ दुष्कर्म के मामले में कांग्रेस भाजपा सरकार पर हमलावर रही है। दरअसल राजधानी रायपुर में ही लॉ की छात्रा के साथ एक आरक्षक ने दुष्कर्म की घटना को अंजाम दिया था। इस पर कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैज ने कहा कि भाजपा शासनकाल में रक्षक ही भक्षक बन गए हैं। ऐसे में प्रदेश की जनता की रक्षा कैसे करेंगे? गृहमंत्री विजय शर्मा से कानून व्यवस्था नहीं संभल रही है। उन्होंने आगे ये भी कहा कि कांग्रेस तत्काल गृह मंत्री पद से इस्तीफे की मांग करती है।
जिस तरह से हम लगातार आपराधिक घटनाओं को लेकर और सामूहिक रेप को लेकर, गैंग रेप को लेकर हम लगातार सरकार को सचेत कर रहे हैं, फिर भी सरकार के कानों में जू तक नहीं रेंग रही है। जिस तरह पिछले दो दिन लगातार एक लॉ स्टूडेंट के साथ रेप और प्राइमरी की स्कूल बच्ची के साथ बेड टच का मामला सामने आया है, गंभीर मामला है, क्योंकि अगर एक पुलिस वाला ही अगर इस तरह की घटना को अंजाम देगा, रक्षक ही अगर भक्षक बनेगा, तो फिर जनता के ऊपर विश्वास कैसे जीत पाएगी ये सरकार। हम लोग शुरू से यही बोलते आ रहे हैं कि सरकार गंभीर नहीं है। गृह मंत्री जी लगातार झूठ पे झूठ बोले जा रहे हैं। अपराधियों का संरक्षण भारतीय जनता पार्टी दे रही है, इसलिए अपराधियों का मनोबल बढ़ा हुआ है। अगर इस तरह की रायपुर राजधानी में अगर घटनाएँ नहीं रुकेगी तो सरकार के अस्तित्व पर सवाल खड़ा होता है। और इतनी घटनाओं के लगातार घटती घटनाओं के बाद भी सरकार गंभीर नहीं है। महिलाएँ इस प्रदेश में सुरक्षित नहीं है। शाम को घर से बाहर निकलने में महिलाएँ डरी सहमी हुई है। इसलिए गृह विभाग और शासन पूरी तरह फेलुअर हुआ है महिला सुरक्षा और अपराध को रोकने में। बढ़ती घटनाओं को देखते हुए प्रदेश कांग्रेस कमेटी गृह मंत्री का इस्तीफा मांग रही है। गृह मंत्री से इस्तीफा लेना चाहिए इस सरकार को, तब कानून व्यवस्था सुधरेगी।